एमपी बोर्ड द्वारा क्लास एट्थ और फिफ्थ के टाइम टेबल और blueprint जारी कर दिया गया है। यह नोटिफिकेशन 21 बारह 2022 को रिलीज़ किया गया है। इसमें सबसे पहले हम फिफ्थ क्लास के टाइम टेबल को देखेंगे, इसके बाद आपको एट्थ क्लास के टाइम टेबल को बताएंगे। तो चलिए देखते हैं। फिफ्थ क्लास में सबसे पहले तेईस तीन दो हज़ार तेईस को गणित का पेपर होगा। इसके बाद एट्थ क्लास, इसके बाद फिफ्थ क्लास का सेकंड पेपर पच्चीस तीन दो हज़ार तेईस को होगा, जिसमें आपकी प्रथम भाषा का पेपर होगा। इंग्लिश मीडियम वालों के लिए इंग्लिश का पेपर होगा और हिंदी मीडियम में जो स्टूडेंट पढ़ रहे हैं उनका फर्स्ट पेपर हिंदी का होगा। इसके बाद तेईस के बाद तेईस के बाद पच्चीस को है सेकंड पेपर। इसके बाद सत्ताईस को है, सत्ताईस तीन दो हज़ार तेईस को सेकंड पेपर आपका ईवीएस का रहेगा। यह दोनों का सेम रहेगा, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम का। इसके बाद उनतीस तीन दो हज़ार तेईस को आपकी सेकंड लैंग्वेज का पेपर है। इंग्लिश मीडियम वालों का हिंदी का होगा और हिंदी मीडियम वालों का इंग्लिश का पेपर होगा, क्योंकि दोनों की द्वितीय भाषा अलग अलग रहती हैं और प्रथम भाषा भी अलग अलग रहती हैं। हिंदी मीडियम वालों की प्रथम भाषा हिंदी रहती है और इंग्लिश मीडियम वालों की प्रथम भाषा हिंदी रह इंग्लिश रहती है। इसी प्रकार सेकंड लैंग्वेज हिंदी मीडियम वालों की इंग्लिश रहती है और इंग्लिश मीडियम वालों की हिंदी रहती है। इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को अन्य भाषा का पेपर होगा, लेकिन यह बहुत कम छात्रों के लिए होगा, इसलिए आपके टोटल चार सब्जेक्ट हैं। इन चारों के आपके पेपर तेईस, पच्चीस, सत्ताईस और उनतीस को होंगे। अब इसके बाद हम एट्थ क्लास का पेपर देखते हैं, किस किस टाइम होंगे और किस किस सब्जेक्ट के। उनतीस, तेईस तेईस तीन दो हज़ार तेईस को आप सभी के पेपर गणित का होगा, हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम का। और पच्चीस तीन दो हज़ार तेईस को सभी का साइंस विज्ञान का पेपर रहेगा। सत्ताईस तीन दो हज़ार तेईस को आपका सोशल साइंस समाज विज्ञान का पेपर रहेगा। उनतीस तीन दो हज़ार तेईस को आपकी प्रथम भाषा मतलब हिंदी मीडियम वालों के लिए हिंदी का पेपर रहेगा और इंग्लिश मीडियम वालों के लिए इंग्लिश का पेपर रहेगा। इकतीस तीन दो हज़ार तेईस को हिंदी मीडियम वालों का इंग्लिश का पेपर रहेगा और इंग्लिश मीडियम वालों का हिंदी का पेपर रहेगा।
और एक तारीख को आपकी तृतीय भाषा मतलब संस्कृत का पेपर रहेगा। संस्कृत का पेपर हिंदी मीडियम वालों का भी सेम रहेगा और इंग्लिश मीडियम वालों का भी सेम रहेगा। आपको यह पीडीएफ हमारे WhatsApp group पर मिल जाएगा, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसके बाद हम blueprint को देखते हैं। blueprint में सबसे पहले आपके एक एक मार्क्स वाले टेन क्वेश्चन आएंगे, यह ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। और इसके बाद क्वेश्चन नंबर ग्यारह से लेकर क्वेश्चन नंबर बीस तक के क्वेश्चन तीन तीन नंबर के रहेंगे। यह हम आपको पुरानी video में भी बता चुके हैं। और क्वेश्चन नंबर इक्कीस से लेकर क्वेश्चन नंबर चौबीस तक के क्वेश्चन पाँच पाँच मार्क्स के रहेंगे। और इसके बाद यह जानेंगे कि आपके पूर्णांक कितने रहेंगे, मतलब टोटल मैक्सिमम मार्क्स कितने रहेंगे। आपका साठ मार्क्स का पेपर होगा जिसमें ट्वेंटी फोर क्वेश्चन रहेंगे और यह क्वेश्चन लर्निंग आउटकम आधारित रहेंगे और विषय कौशल मतलब आपकी बुक से भी आएंगे कुछ क्वेश्चन और लर्निंग आउटकम से भी आएंगे। एक एक मार्क्स वाले टेन क्वेश्चन रहेंगे, उन्हें बहुविकल्पीय क्वेश्चन कहते हैं, एमसीक्यू। और इसके बाद लघुत्तरीय क्वेश्चन आएंगे जिन्हें आपको तीन या चार लाइन के समथिंग लिखना है। यह दस प्रश्न रहेंगे तीन तीन मार्क्स के। इसके बाद रहेंगे दीर्घोत्तरीय, लॉन्ग आंसर रहेंगे, फाइव नंबर के रहेंगे, फोर क्वेश्चन रहेंगे। टोटल इनके मार्क्स हैं ट्वेंटी। इनके मतलब डिफ़िकल्टी लेवल है, फर्स्ट टेन परसेंट रहेंगे नॉलेज वाले और फिफ्टी परसेंट रहेंगे अंडरस्टैंडिंग लेवल के और अप्लाइंग वाले रहेंगे थर्टी परसेंट। अंडरस्टैंडिंग मतलब इसमें आपको थोड़ा समझना है, समझ के आधार पर रहेंगे। और नॉलेज रिमेम्बरिंग मतलब आपने जो पढ़ा है उसके रिलेटेड रहेंगे टेन परसेंट। और अंडरस्टैंडिंग मतलब आपकी समझ पर आधारित। और अप्लाइंग मतलब फार्मूला बेस्ड होंगे क्वेश्चन और हाई ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन रहेंगे थोड़े टफ लेवल के। इसका कठिनाई स्तर रहेगा थर्टी परसेंट ईजी रहेंगे और इसके बाद फिफ्टी परसेंट एवरेज रहेंगे और ट्वेंटी परसेंट डिफ़िकल्ट रहेंगे। यह है आपके टाइम टेबल और blueprint से रिलेटेड video थी, इसमें आपको सारी जानकारी मिल गई होगी। यदि आपको इससे रिलेटेड और भी कोई क्वेश्चन है तो आप हमें कमेंट कर कर बता सकते हैं। यदि आपको यह video अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। यह पीडीएफ आपको हमारे WhatsApp group पर मिल जाएगा, उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी।